So hey guys welcome back. तो अगेन से हम वापस आ चुके हैं एक और नई ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। एंड आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन का मोस्ट इजीएस्ट एंडरमैन फार्म। अभी तक आपने जितने भी एंडरमैन फार्म्स देखे होंगे उनमें से most of the farms end dimension में बनते हैं। अभी एंड डायमेंशन में कोई भी फार्म बनाने से पहले सबसे पहले तो हमें एंडर ड्रैगन को किल करना होता है, जो कि अपने आप में ही काफी डिफिकल्ट टास्क है। बट आज हम एक ऐसा एंडरमैन फार्म बनाने वाले हैं जिसके लिए आपको एंड डायमेंशन में जाने की कोई जरूरत नहीं है। इस फार्म को आप सिंपली नेदर में बना सकते हो। इस फार्म से आपको अनलिमिटेड एंडर पैलेस के साथ ही साथ अनलिमिटेड एक्सपीस भी मिलेंगे। तो ऑब्वियसली काफी अमेजिंग फार्म है। तो चलो अभी फटाफट से फार्म को बनाते हैं। तो इस फार्म को बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें ढूंढना एक wrapped forest biome. Wrapped forest nether का काफी कॉमन बायोम है, तो थोड़ा सा ढूँढने पे आपको ये बायोम इजीली मिल जाएगा। अब इस फार्म को हमें फॉरेस्ट के एजेस में नहीं बनाना, जितना हो सके हमें फॉरेस्ट के अंदर तक जाना है, क्योंकि वहीं पे सबसे ज्यादा एंडरमैन स्पॉन होते हैं। तो I guess ये जगह अपने फार्म के लिए बिल्कुल सही रहेगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे हमें कुछ इस तरह से थ्री इंटू थ्री ब्लॉक्स तोड़ लेने हैं। Then किसी भी एक कॉर्नर से हमें थर्टी फाइव ब्लॉक्स नीचे तक माइन कर लेना है। तो फिलहाल हमें वाई लेवल फिफ्टी नाइन पे यहाँ से हमें वाई लेवल ट्वेंटी फोर तक माइन करना है। इसके बाद सेम तरह से हमें बाकी के एरिया को भी वाई लेवल ट्वेंटी फोर तक माइन कर लेना है। सो that's it. अब इस जगह पे बनने वाले हैं अपने एंडरमैन फार्म का किलिंग चेंबर। तो इसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पे हमें कुछ इस तरह से सिक्स ब्लॉक्स तोड़ लेने हैं, फिर यहाँ से वापस से सिक्स ब्लॉक्स तोड़ने हैं, then middle वाले इन दो ब्लॉक्स को तोड़ना है एंड यहाँ से हमें सीधा ऊपर तक माइन करना है। माइन करते वक्त यहाँ पे हमें लैडर्स भी प्लेस करने हैं ताकि बाद में हम किलिंग चेंबर को इजीली एक्सेस कर सके। सो that's it, ladders तो हमने लगा दिए हैं। अभी हमें वापस से आना है नीचे एंड यहाँ पे हम बनाने वाले हैं अपने फार्म का automatic collection system. Collection system बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे कुछ rails, powered rails, chest, hopper, redstone torch and इसी के साथ एक माइन कार्ट विथ हॉपर। पहले तो इस साइड से हमें तीन ब्लॉक्स तोड़ने हैं, फिर यहाँ से नीचे की तरफ दो ब्लॉक्स तोड़ने हैं, यहाँ पे एक रेडस्टोन टॉर्च प्लेस करना है एंड फिर टॉर्च के ऊपर एक ब्लॉक प्लेस कर देना है। अभी यहाँ पे हमें दो पावर्ड रेल्स प्लेस करने हैं एंड दूसरे साइड पे भी बिल्कुल सेम तरह से तीन ब्लॉक्स तोड़ने हैं, फिर नीचे की तरफ दो ब्लॉक्स तोड़ने हैं, रेडस्टोन टॉर्च प्लेस करना है एंड फिर दो पावर्ड रेल्स प्लेस करने हैं। इसके बाद दोनों ही साइड के पावर रेल्स को हमें नॉर्मल रेल से कनेक्ट कर देना है। बीच में यहाँ से हमें दो ब्लॉक्स तोड़ने हैं, दो चेस्ट प्लेस करना है, फिर चेस्ट के ठीक पीछे वाले ब्लॉक को तोड़ना है एंड क्राउच होकर चेस्ट के साथ एक हॉपर कनेक्ट कर देना है। अभी इस हॉपर के ऊपर एंड साइड में भी हमें दो रेल्स प्लेस करने हैं एंड फाइनली हमें चाहिए होगा एक माइन कार्ट विथ हॉपर। ये माइन कार्ट विथ हॉपर अभी यहाँ पे ऑटोमेटिकली चलता रहेगा। इस माइन कार्ट के जस्ट ऊपर हमें कुछ इस तरह से नाइन स्लैब्स प्लेस करने हैं एंड अभी अपने एंडरमैन फार्म का कलेक्शन सिस्टम हो चुका है पूरी तरह से तैयार। नीचे का काम कंप्लीट हो जाने के बाद हमें वापस से ऊपर आ जाना है। यहाँ पे हमें प्लेस करने हैं एट ट्रैप डोर्स एंड फिर इनको ओपन कर देना है।
इसके बाद यहाँ पे हमें क्राउच होकर ठीक मिडिल में एक ब्लॉक प्लेस करना है। फिर इस ब्लॉक के ऊपर तीन और ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। देन इस पिलर के किसी भी एक साइड में हमें थ्री ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। अब इस साइड में हमें कुछ इस तरह से सिक्स ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। फिर यहाँ पे हमें दो ब्लॉक प्लेस करना है एंड इस ब्लॉक के ऊपर भी दो ब्लॉक प्लेस करना है। फाइनली इस साइड में भी हमें टू ब्लॉक साइड का एक वॉल बना लेना है। अब इस जगह पे हम स्पॉन करने वाले हैं एंडरमाइट को। एंडरमाइट को स्पॉन करने से पहले यहाँ पे हमें दो रेल्स प्लेस करने हैं एंड अभी हमें चाहिए होंगे कुछ एंडर पैरल्स। एंडर पैरल्स को हमें सिंपली थ्रो करते रहना है जब तक कि कोई एंडरमाइट स्पॉन ना हो जाए। तो फाइनली यहाँ पे एक एंडरमाइट स्पॉन हो चुका है। अभी एंडरमाइट्स ना बहुत जल्दी डिस्पॉन हो जाते हैं, तो स्पॉन होते ही हमें इसको फटाफट से एक नेम टैग दे देना है। देन यहाँ पे हमें एक माइन कार्ड प्लेस करना है एंड इसको थोड़ा सा पुश कर देना है। सो दैट्स इट. अभी हमें इस माइन कार्ड के ठीक ऊपर एक स्लैब प्लेस करना है। अभी हमें इन टेम्पररी ब्लॉक्स की भी कोई जरूरत नहीं है, तो यहाँ से हमें इन सभी ब्लॉक्स को तोड़ देना है। बस ध्यान रखना है माइन कार्ड का नीचे वाला ब्लॉक कहीं टूट ना जाए। तो फाइनली अभी अपना एंडरमैन फार्म पूरी तरह से रेडी हो चुका है। फार्म को यूज करने के लिए हमें किलिंग चेंबर में जाना है। यहाँ से हम बहुत ही इजीली एंडरमैन्स को किल कर सकते हैं। इस फार्म से हमें एंडर पैरल के साथ ही साथ एक्सपीस भी मिलते हैं। वैसे तो फार्म काफी एफिशिएंट है, बट अगर आपको ज्यादा एंडर पैरल्स चाहिए तो यहाँ पे आप लूटिंग थ्री स्वॉर्ड यूज कर सकते हो। तो बिल्कुल इसी तरह से आप माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन में ईजीएस्ट एंडरमैन फार्म को बना सकते हो। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। आई होप कि गाइस आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो से थोड़ा भी हेल्प मिले तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल के ऊपर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दो इसी तरह के गेमिंग रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए। ऑल्सो कुछ ही दिनों पहले हमारा एसएमपी भी लॉन्च हुआ है, जिसमें कि कई सारे मोड्स हैं इंक्लूडिंग सर्वाइवल। अगर आप एसएमपी में खेलना चाहते हो तो फटाफट से हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर को ज्वाइन करो, लिंक is in the description. मैं आप सभी से मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यार स्टे सेफ, गुड बाय।